So hello candidates, welcome back to my YouTube channel. यहाँ पर आपका Indian Navy में आपका शॉर्ट सर्विस कमीशन के लिए आपकी वैकेंसीज आ चुकी हैं एंड यहाँ पर जो आपकी टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज है आपकी 155 है। सो ऑफिसर लेवल एंट्री के लिए काफ़ी अच्छी खासी वैकेंसीज यहाँ पर निकली हैं एंड यहाँ पे जो आपका एप्लीकेशन लिंक है वो आपका आज से एक्टिवेट हो जाएगा, यानी ट्वेंटी फिफ्थ फेब से आप लोगों का एक्टिवेट हो जाएगा। एंड जो आप लोगों की लास्ट डेट है यहाँ पर आपकी ट्वेल्थ मार्च है, बट स्टिल मैं आप लोगों से कहूँगा कि लास्ट डेट तक का वेट मत कीजिएगा, जितना जल्दी हो सके आप लोग जाकर अप्लाई कर लीजिएगा। नेक्स्ट यहाँ पे जो आपकी एप्लीकेशन फ़ीस है, आपको यहाँ पे कोई भी एप्लीकेशन फ़ीस नहीं पे करनी है। और नेक्स्ट यहाँ पर आप लोगों के जो आपके ग्रेजुएशन में जितने मार्क्स आए हैं उसके बेसिस पे आप लोगों को यहाँ पर एसएसबी के लिए बुलाया जाएगा। तो आप लोगों का कोई भी यहाँ पर पहले एग्जामिनेशन नहीं होने वाला, डायरेक्टली आप लोग एसएसबी के लिए अपीयर होंगे। एंड आप लोगों का एसएसबी क्लियर होने के बाद आप लोगों का मेडिकल एग्जामिनेशन होगा एंड उसके बाद आप लोगों को यहाँ पर फाइनल लिस्ट प्रिपेयर की जाएगी। एक और चीज़ मैं यहाँ पर मेंशन करना चाहता हूँ, कई स्टूडेंट्स को यहाँ पर डाउट रहता है कि सर जो फाइनल ईयर स्टूडेंट्स हैं वो लोग अप्लाई कर सकते हैं कि नहीं कर सकते। तो इन्होंने अपने नोटिफिकेशन में ये चीज़ क्लियरली मेंशन की है कि जो फाइनल ईयर स्टूडेंट्स हैं वो लोग भी यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। एंड यहाँ पर आप लोगों के जो आपके फिफ्थ सेमेस्टर तक जो मार्क्स हैं वो आपको एग्रीगेट करके उसको फिर आप लोगों को फॉर्म फिलअप करते टाइम वहाँ पर मेंशन करना है। एंड नेक्स्ट है यहाँ पर जो आपका ये है, जो आपकी सर्विस है ये आपकी शॉर्ट सर्विस है, तो आप लोगों को यहाँ पर सिर्फ टेन इयर्स के लिए सर्व करना है Indian Navy में, जिसको आप लोग एक्सटेंड कर सकते हैं टू प्लस टू ईयर्स करके। तो जो टोटल नंबर ऑफ ईयर्स होंगी आपकी फोर्टीन होने वाली है। एंड यहाँ पर सिर्फ वो कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं जो अनमैरिड हैं। एंड बाकी के जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं वो अब हम लोग स्क्रीन पे जाके ऑफिशियल नोटिफिकेशन में डिस्कस करेंगे, ठीक है कैंडिडेट्स। तो हाँ जी, यहाँ पर जो है आपका एजुकेशन Qulification से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन दे रखी है, तो जो हम लोग इसको एक एक करके डिस्कस कर लेते हैं। जो ब्रांच वाइज जो सबसे पहले आपका जनरल सर्विस है उसमें आपका बी ई बी टेक मांगा है विद सिक्सटी परसेंट ऑफ मार्क्स, और जो <clears throat> vacancies है यहाँ पर आपकी फोर्टी हैं, यहाँ पर सिर्फ मेल कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पे जो आपका जन्म है वो आपका सेकेंड जन नाइनटीन नाइन्टी एट से फर्स्ट जुलाई टू थाउजेंड थ्री के बीच में हो जाना चाहिए। नेक्स्ट यहाँ पे आपका एन ए आई सी है, इसमें आपका बी ई बी टेक मांगा है with sixty percent of marks. And यहाँ पर ये जो जितने भी दे रखे हैं ये सारे आपकी ब्रांचेज हैं, अगर इनमें से आपने कर रखा है तो आप लोग इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। एंड साथ में ही यहाँ पे आपके सिक्सटी परसेंट मार्क्स मांगे हैं टेंथ एंड ट्वेल्थ में, एंड सिक्सटी परसेंट मार्क्स आपके इंग्लिश सब्जेक्ट में भी आने चाहिए, आइदर इन टेंथ और इन ट्वेल्थ। एंड यहाँ पर जो आपकी वैकेंसीज आपकी सिक्स हैं और यहाँ पर आप मेल और फीमेल दोनों कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे जो है आप लोगों का जो डेट ऑफ बर्थ का दे रखा है वो आपका सेकंड जन नाइनटीन नाइन्टी एट से फर्स्ट जुलाई टू थाउजेंड थ्री के बीच में होना चाहिए। नेक्स्ट है एयर ट्रैफिक कंट्रोलर, यहाँ पे आपका B E B tech complete होना चाहिए with sixty percent of marks. And यहाँ पर भी आपका सिक्सटी परसेंट मार्क्स आने चाहिए टेंथ और ट्वेल्थ में, और सिक्सटी परसेंट मार्क्स आपके आए होने चाहिए टेंथ में या फिर ट्वेल्थ में इंग्लिश सब्जेक्ट में। <clears throat> नेक्स्ट यहाँ पे आपकी जो वैकेंसीज है वो आपकी यहाँ पर सिक्स है और यहाँ पे मेल और फीमेल दोनों कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। एंड यहाँ पे जो आपका जन्म है वो आपका सेकेंड जन 1998 से फ़र्स्ट जन 2002 के बीच में होना चाहिए। नेक्स्ट कैंडिडेट्स यहाँ पे देखिए वही पूरी लिस्ट दे रखी है, तो आप लोग देख सकते हैं कि आप लोग किस पोस्ट के लिए यहाँ पर या फिर किस ब्रांच के लिए आप लोग यहाँ पर एलिजिबल हैं। नेक्स्ट यहाँ पर इन्होंने कमर्शियल पायलट से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन दे रखी है कि जो आपका लाइसेंस है वो इशू होना चाहिए डीजीसीए द्वारा ही, तो ही आप लोग यहाँ पर पायलट पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे जो जिन कैंडिडेट्स के पास एनसीसी का सर्टिफिकेट है, सी सी सर्टिफिकेट, वो लोगों को यहाँ पर रिलैक्सेशन मिलता है फाइव परसेंट कट ऑफ में। मतलब जब आप लोगों का एसएसबी के लिए जो आप लोगों की जो मिनिमम मार्क्स मांगे जाएंगे उसमें फाइव परसेंट का यहाँ पे इन लोगों को रिलैक्सेशन मिल जाएगा। नेक्स्ट है यहाँ पर आप लोगों का बताया कि कौन यहाँ पर अप्लाई कर सकता है। अगर आप लोगों का ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन कंप्लीट हो रखा है विद सिक्सटी परसेंट ऑफ मार्क्स तो आप लोग यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पे आपका सिलेक्शन प्रोसीजर। तो आपके सिलेक्शन प्रोसीजर यहाँ पर वही है कि आप लोगों के ग्रेजुएशन में जितने मार्क्स आए हैं उसके बेसिस के ऊपर ही आप लोगों को एसएसबी के लिए बुलाया जाएगा। एक बार जब आप लोगों का एसएसबी क्लियर हो जाएगा उसके बाद आप लोगों का यहाँ पे मेडिकल एग्जामिनेशन होगा। मेडिकल एग्जामिनेशन होने के बाद यहाँ पर आप लोगों की मेरिट लिस्ट प्रिपेयर की जाएगी एंड मेरिट लिस्ट प्रिपेयर होने के बाद फिर आप लोगों को ट्रेनिंग के लिए बुलाया जाएगा। फिर यहाँ पे आपका ट्रेनिंग पीरियड के रिलेटेड इन्फॉर्मेशन दे रखी है कि जो आपका यहाँ पे जनरल सर्विस के लिए है उन लोगों की यहाँ पे 44 वीक्स की ट्रेनिंग होगी और जो बाकी की सारी ब्रांचेज जो दे रखी थी ऊपर लिस्ट में उन लोगों की यहाँ पे 22 वीक्स की ट्रेनिंग होने वाली है। एंड जो आपका प्रोबेशन पीरियड है वो यहाँ पर आपका टू इयर्स का होगा। एंड नेक्स्ट इन्होंने बताया कि आप लोगों को अप्लाई कैसे करना है, तो इनकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है यहाँ पे देखिए आप लोग ब्लैक में दे रखा है इलेवंथ पॉइंट में W W W dot join Indian navy dot G O V dot in, यहाँ पर जाके आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। एंड आज से ही आप लोगों का जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो लोग स्टार्ट हो जाएगा, तो आप लोग जितना जल्दी हो सके अप्लाई कीजिएगा, ठीक है कैंडिडेट्स। एंड यहाँ पर देखिए हमने जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे वो सारे हम लोग ने यहाँ पर डिस्कस कर ही लिए हैं, बट स्टिल अगर आप लोगों को कुछ भी डाउट रह जाता है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं, हम लोग उसका रिप्लाई ज़रूर देंगे। एंड कैंडिडेट्स अगर अब तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए एंड जितना ज़्यादा हो सके अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कीजिए। अब हम लोग आप लोगों से मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।